नमस्कार भारत की लोकतांतिक आस्ता के पतीक हमारी संसत के इस निवनवनित भौर में के लोकापन समारों में भारत के यश्वस्वी प्रधानमंती माननी नहिंद मोदी जी राज्यसभा के उप्सभापती डाक्टर हरवंश जी गनवान्य अथितिगंद देवियों और सज्जनों मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं अभिनंदन करता हूं आजादी के अमरतकाल में संपून राष्ट आजिस महत्पून और एतिया सिक्पल का साक्षी बन रहा है मैं मानिये प्रधान मंती जी को सादुवाद देता हूं जिनके धर संकल्प और प्रेदक मारदर्शन से संसरत का ये नया भोवन धाई वर्षे में कम अबदी में बन कर तयार हुआ मैं उन हजारों शर्मिक भाई बैनों को नमन करता हूँ जिनकी निरंतर शर्म साधना और कठिन परिश्रम से ये भागिरत प्रयास पुरा हुआ कोईड महामारी के कठिन समय में हमारे शर्मिरों ने अपने करतेओं के पृति अध्भू समर्पन दिखाया जिसके कारण राष्ट का ये सामुई संकल्प सिद्ध हुआ जनप्रतिदि जनित और जनता का सेवा भाव के रुप में काम करते हैं पिछले साथ दश्कों से संसत के अंदर हमारे विद्वान नेताओं और सांसुदों की उतकर्ष्ट चर्चा और समवाज से जनता की समश्चाओं का समाधान किया गया और महत्पुर्ण कानून भी बनाए जिससे लोगों के सामाजिक आर्थिक जीवन में व्यापक परिवर्तन हुआ हमारा लोगतंत और अधिक शशक्त हुआ इस अवसर पर मैं उन सब का भी आभार विक्त करता हूँ लोगसवा में मेरे पुर्वती अध्यक्ष ने सदन की गरिमा और प्रतिष्टा बढ़ाने में समर्पित भाव से योगदान दिया उनका भी मैं सादुवाद व्यक्त करता हूँ भारत विश्व का प्राचिंतम लोगतंत है संपूर्ण विश्व में लोगतंत की जन्री के रूप में हमारी पेचान है संस्विय लोगतंत की इस यात्रा में हमने सदनों की अच्छी परंप्राएं और परपाटियां इस्तापित की है हमारी निर्वाजन प्रक्रिया के कुशल पारदर्शी और विशेशनिये प्रभंदन के कारण लोगों का विश्वास लोगतंत के प्रति और बड़ा है की प्रतिष्टा विश्व में बड़ी है सम्मान बड़ा है आज लोगतंतिक मुल्यों के साथ साथ वेश्चिक चुनोतियों के समाधान के लिए विश्व भारत की और देखता है भारत की संसद लोगतंतिक व्यस्ता का स्रच किंद है लोगतंतिक प्रक्रियाओं में जनता की बड़ती भागिदारी इस सत्य को रेखांकित करती है लोगतंत हमारे इतियास की बहमुल्य धरवरण लोगतंत हमारे वर्तमान की तागत है लोगतंत हमारे सुन्निम भाईश का आधार है हमारी संसद घरेलू और वेश्चिक चुनोतियों को आउसर में बदलने का सामर्थ रखती है विद्धा में एकता भारत की शक्ती है यही शक्ती संसद में भी डश्टिकत होती है जहां शेत्ये तता विचारधाराओं की भिन्ता के बाद जूद सांसरगत राश्ठित के विश्वों पर एक स्वर्व में अपनी बात को रखते हैं यही हमारी लोगतंत की तागत है भारत की संसद इस प्राचीन राश्ट की गोरोपुर्ण लोगतंत विरासत की कश्टोडियन है हमारा वर्तमान संसद भौन भारत की संता प्राप्ति तता सविधान निर्मान से लेकर अनेक एतियासी घटनाओं का शाक्षी रहा है इसलिए अपनी अन्मोल धरोर को समाल का रखना भी हमारा दाइत है पिछले वर्षों में पक्ष विपक्ष के मान्य सदश्यों ने कई आउसों पर संसद के नए भावन के निर्मान की आउश्यक्ताओं को मसूस किया था इसी परिपक्ष में राज्य सभा और लोग सभा दोनों सद्नों ने मान्य प्रधान मंती जी से संसद का नया भावन बनाने का आग्रह किया मैं प्रधान मंती जी का पुने आभार विक्त करता हूँ जिनोंने मान्य सदश्यों की भावनाओं का सम्मान करते हुए इस आग्रह को शिकार किया और इतने कम समय में इसको साकार भी कर दिया हमारे इतियास की एक महत्पून धरोर सेंगोल को अध्यक्ष पीट के समीट इस्तापित कर मान्य प्रधानमंती जी ने एतियासिक परंप्राओं के सम्मान एउ नियायपून एउ निश्पक शासन के परती अपने संकल्प को दोराया है ये नवनवित भौन हमारी समध संस्कृति प्राचीन विरासत एउ आधुनिक आकांशाओं का अध्भूत संगम है नए भौन में मानिस्दश्गन नए तकनीकी प्रोध्योगी की क्या उप्योग करके अपनी कारिकुशलता को बड़ा पाएंगे नए वातारण में नए विचारों का सर्जन होगा ऐसा मेरा विश्वास है हमारे नए भौन में उड़जा सरक्षन जल सरक्षन ग्रिन टेकनोलोजी परियावन अनकूलता की विशिष्टा का समागम है ये भौन वास्तो शिल्फ कलाव संस्कृति का अद्भूत उधारण है इसमें संपून भारत की उतकुष्ट वो भीता पून संस्कृतिक विरासत के दर्शन होंगे इस भौन में परितेक भारतियों को अपने अपने राज्य की संस्कृति की ज़ड़क भी दिखेगी हम संसद में जब नए भौन में प्रवेश करें तो नए संकल के साथ प्रवेश करें हम लोगतंत की अच्छी प्रंप्राओं को आगे बढ़ाएं हम संसदी अनुशाशन मर्यादा और गरिमा के नए मान डंड इस्तापित करें ताकि विश्व की लोगतंति संस्ताओं के लिए भारत की लोगतंति संस्ता आदर्श बन सके मुझे पुण विश्वा से नए वातारण में हम सब मिलकर अधिक उड़जा के साथ रशनात पक वशकारत पक चर्चा के महध्यम से एक शेष्ट और विक्सित भारत का निर्मान कर सकेंगे आप सबका पुना बहुत बहुत अभी नदन